दोस्तों ये जो वीडियो है इस नॉवेल का पहला पार्ट नहीं है, तो इसके पहले के जितने पार्ट्स हैं उनकी लिंक्स मैंने यहाँ डिस्क्रिप्शन में ऐड किए हैं। आप प्लीज़ पहले उनको गो थ्रू कीजिए, तभी आपको ये पार्ट समझ में आएगा और इससे आपको नॉवेल की या पूरी जो स्टोरी है उसकी एकदम अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। तो please go through that one. Now I am assuming कि आपने वो सारे वीडियोस पहले देख लिए हैं, तो हम अब इसके आगे के पार्ट से शुरू करते हैं। कॉलिंस की चिट्ठी आती है वहाँ से। अब वो कॉलिंस जैसा इंसान है वो ऐसी चिट्ठी लिखता है कि हाँ मैंने आपके बारे में सुना, आपकी फैमिली के साथ जो हुआ, इससे अच्छा तो आपकी लड़की मर ही जाती तो इससे बेहतर ही होता, और अब पता नहीं आपने अपनी लड़कियों को बहुत सर पे चढ़ा के रखा है इसीलिए ये सब हुआ है, लेकिन हम लोग की सबकी जो है दुआएं आपके साथ में है कि अब आपकी फैमिली को और कुछ ना झेलना पड़े, इससे ज़्यादा बुरा तो वैसे भी क्या ही हो सकता है, तो अगर कुछ रहे तो हमें बताइएगा। और ऐसी सब उसको चिट्ठी लिख के वो जो चिट्ठी पढ़ती है एलिजाबेथ, तो उसका और दिमाग ख़राब होता है कि क्या पागल हो गया सब उसके आसपास। अब फाइनली क्या होता है मिस्टर बेनेट को तो वहाँ पे कुछ लंदन में कुछ सफलता हासिल नहीं होती है, उनको नहीं मिलती, वो काफ़ी ढूंढते हैं, सब कुछ करते हैं, बट उनको लेडियाँ नहीं मिलती है, तो वो वापस घर आ जाते हैं। अब जब वो घर आ जाते हैं तो कहीं ना कहीं किटी जो है उसकी लाइफ अब मुश्किल हो जाती है, क्योंकि जो मिस्टर बेनेट है जितने पहले वो लूजली लाइक अपने बच्चों को ढील देते थे, वो बोलते हैं अब की किटी तुम तो अब भूल जाओ कि तुम शहर जाओगे या कुछ, अब तुम बिहेव करो, ढंग से रहो, पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दो, अपनी बड़ी बहनों से कुछ सीखो और ये लड़कों लड़कों की बातें करना बंद करो, देखो तुम्हारी बहन ने कैसे हमारी हालत कर दी है। तो अब जो किटी है वो रोने लगती है और इसके साथ में चैप्टर 48 ख़त्म हो जाता है। अब क्या होता है कि दो दिन बाद इनको मिस्टर गार्डिनर से चिट्ठी आती है जिसमें कि लिखा होता है कि मुझे तुम्हारी बेटी मिल गई है, विक्रम भी मिल गया है और उन लोगों से हमने बात कर ली है, उनकी अभी तक शादी हुई नहीं है लेकिन हम लोग यहाँ पे शादी उनकी करवा देंगे। बस विक्रम की ये शर्त है कि जब तुम्हारे मरने के बाद जो सारे सब बेटियों में पैसे बटेंगे तो उसे भी पाँच हज़ार पाउंड्स तुम दोगे और उसको उसके अलावा हर साल हंड्रेड पाउंड्स चाहिए, और इसके साथ तुम अगर तुम्हें ये मंजूर है तो वो लोग शादी करने के लिए तैयार हैं। तो ये एलिजाबेथ बोलती है कि अरे वाह पॉसिबल है ये कि इनकी शादी होने वाली है। तो इन लोग को मतलब कहीं ना कहीं थोड़ी शांति होती है कि चलो ठीक है इनकी शादी हो जाएगी। लेकिन जो मिस्टर बेनेट है वो बोलते हैं कि ये जो विक्रम है ये जितना दुष्ट इंसान है ये कोई सौ सौ पाउंड हर साल पे ये कोई मानता नहीं, तो ज़रूर कुछ ना कुछ और बात है, या तो मिस्टर गार्डिनर ने उसको और पैसे दिए हैं, उनकी कुछ जो भी ज़िंदगी की सेविंग्स होगी वो सब उन्होंने इस इंसान के ऊपर लगा दी उसको कन्विंस करने के लिए, वरना वो जितना चतुर इंसान है वो इतने कम पैसे के लिए तो मानता नहीं, सीधी सी बात थी। अब ये सब सुन के जो मिसेस बेनेट है वो एकदम खुश हो जाती है कि अरे वाह फाइनली मेरी एक बेटी की शादी हो जाएगी। वो बहुत खुश हो जाती है और बोलती है कि चलो ठीक है मेरे भाई ने पैसे दिए तो क्या हुआ, मैं उसकी बहन हूँ, इतना तो वो कर ही सकता है। वो बहुत खुश हो जाती है और सबको जा जाके बताती है मेरी बेटी की शादी हो गई, मेरी बेटी की शादी हो गई।
और फिर क्योंकि शादी के लिए उनको शहर जाना है तो वो उसकी तैयारियां करने लगती है। अब इधर जो मिस्टर बेनेट है, क्योंकि वो लीडिया पे बहुत चिड़े हुए हैं, तो बोलते हैं कि उसकी शादी के लिए, उसके कपड़ों के लिए मैं तो कोई भी पैसे खर्च नहीं करूँगा, ऑलरेडी उसको इतने पैसे देने हैं, क्योंकि वो बहुत गुस्से में है कि उसको इतने पैसे देने पड़ेंगे सब। फिर मिसेस बेनेट उनको जैसे तैसे कन्विंस करती है। इधर जो एलिजाबेथ है वो मन में सोच रही होती है कि डार्सी को जब अब पता चल तो गया होगा कि मेरी बहन भाग, पता ही है उसको कि मेरी बहन भाग गई और सब कुछ, तो अब तो पहले ही वो उसको हमारी फैमिली से रिश्ता रखने की इच्छा नहीं थी, अब ये सब सुनने के बाद तो अब कोई चांस ही नहीं है कि हमारी फैमिली से वो कोई भी रिश्ता रखेगा। तो उसे थोड़ा बुरा लगता है क्योंकि कहीं ना कहीं अब सब सच्चाई जान के उसको भी डार्सी पसंद आने लगता है। फिर जो मिस्टर गार्डनर है उनसे दूसरी चिट्ठी आती है, वो उसमें बताते हैं कि हाँ तुम्हारी बेटी की शादी हो गई है, वो खुश है और ये लोग अब नॉर्थ में सेटल होने वाले हैं, वो वहीं जा रहे हैं, तो तुम भी उन लोगों से मिल लेना जाने से पहले। तो मिसेस बेनेट जो है वो सोचती कि चलो ठीक है फाइनली शादी हो गई, अब हम जाके उनसे मिल लेंगे। अब जब ये लोग फाइनली मिलते हैं लीडिया से तो वो बहुत खुश है अभी, क्योंकि नई नई शादी हुई है उसकी। और जो विक्रम है उसको देख के भी ऐसा कुछ नहीं लग रहा है कि उसने कुछ गलत काम किया या कुछ, वो वैसे ही नॉर्मल सबसे हंसी हंसी खुशी मिल रहा है। और जो लीडिया है वो भी बहुत खुश है और बोलती कि वाह लग नहीं रहा कि बस तीन महीने हुए हैं कि मैं घर पे थी और अब मेरी शादी हो गई है। और जो एलिजाबेथ है वो उसको ऐसे देखती है और फिर वो बोलती है अपनी बहनों को कि मम्मी तो पापा इन लोगों को सिखाओ कुछ, इनको भी बोलो ये उधर पे आएंगे अगर रेजिमेंट में जहाँ हम लोग रह रहे हैं तो मैं इन लोगों की भी शादी करवा दूँगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो वो अब अपना दिखा रही है बढ़ावा कि देखो मैं इतनी छोटी हूँ और मेरी सबसे पहले शादी होगी और ये मेरी बड़ी बड़ी बहन है ऐसी इधर पड़ी हुई है। तो एलिजाबेथ जो है वो बोलती है कि thank you but no thank you, मुझे तुम्हारे हस्बैंड लेने का तरीका वैसे भी कुछ खास पसंद नहीं आया है। और फिर जब वो इन लोगों को देखती है, इस कपल को, न्यूली वेड कपल को, तो उसको समझ में आता है कि लीडिया को तो विक्रम बहुत पसंद है, लेकिन विक्रम को उसे उतना ज़्यादा कोई मतलब उतना प्यार नहीं है उसको उसे, जो कि उसको दिख रहा है ऑब्वियसली, बट लीडिया को भी ये टाइम के साथ रियलाइज़ होगा। फिर वो जब लीडिया से बात कर रही होती है तो लीडिया उसको बताती है कि हाँ हमारी शादी में वहाँ डार्सी भी था। तो एलिजाबेथ एकदम शॉक में जाती है कि डार्सी, डार्सी वहाँ क्या कर रहा था। तो वो बोलती ओ उसने मुझे कहा था कि इसको सीक्रेट ही रखना, लेकिन आ, वो भी वहाँ पे था। तो फिर ये जाके मिसेस गार्डिनर को पूछती है कि मिसेस गार्डिनर वहाँ पे डार्सी क्या कर रहा था। तो वो बोलती है कि नहीं उसने मुझे बोला है कि तुम बताना मत। तो फिर वो बोलती है कि नहीं आपको मुझे बताना पड़ेगा। वो चिट्ठी लिखती है मिसेस गार्डिनर के लिए कि मिसेस गार्डिनर मुझे बताइए कि क्या हुआ था वहाँ पे, सच सच सब कुछ बताइए। तो मिसेस गार्डिनर का रिप्लाई आता है, तो बोलते कि जिस दिन तुम्हारे पापा वापस चले गए उसके अगले दिन जो है हमें डार्सी आया और उसने बताया कि एक मिसेस यंग है जो कि पहले विक्रम की गवर्नेस हुआ करती थी। तो उन लोगों को थोड़ा डाउट था कि विक्रम के पास और कोई तो है नहीं और उसके पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि वो कहीं और जाए, तो वो जहाँ तक कि उन्हीं के पास गया होगा। तो फिर मिसेस यंग से उन्होंने किसी तरह करके इस विक्रम का पता लगवाया और फिर उससे मिला और उसको बहुत पैसे वैसे उसका कहा कि तेरा जितना लोन है हम लोग सेटल करेंगे और सब कुछ, और ऐसा सब करके उसको फिक्स किया हंड्रेड पाउंड्स पर एनम पे, जो कि इसके पापा ने बोला ही था कि बहुत छोटा अमाउंट है, कुछ ना कुछ इसमें गड़बड़ ज़रूर है।
तो तब जाके एलिजाबेथ को रियलाइज़ होता है कि असल में इसके अंकल ने नहीं, वो सारी हेल्प उसकी डार्सी ने की थी। और अभी तक वो सोच रही थी कि डार्सी तो अब हमसे कोई रिश्ता नहीं रखेगा, लेकिन उसको रियलाइज़ होता है कि ये तो डार्सी है जिसने उनकी इतनी हेल्प की है और उसने वो तो चाहता भी नहीं था कि इन लोगों को पता चले, लेकिन लीडिया के मुंह से निकल गया, इसीलिए एलिजाबेथ को सब कुछ पता चल गया। फिर आंटी बोलती है कि उसने मुझे मना किया था कुछ भी बताने से, अगर उसको पता चलेगा कि मैंने बता दिया है तो वो बहुत गुस्सा होगा, तो इसलिए तुम प्लीज़ उसके सामने कुछ भी मत बोलना। अब इधर ये विकम के, क्योंकि विकम और लीडिया जहाँ पे वहीं पे एलिजाबेथ भी है, तो सडनली ऐसा होता है एक दिन मौका पड़ता है कि ये दोनों अकेले रहते हैं रूम में, तो वो उससे बात करता है, नॉर्मली बात करता है। फिर ये बताती है कि हाँ मैं डार्सी से भी मिली, और विक्रम बोलता है अच्छा ओके कैसे लगा वो, और फिर बोली कि मैं डार्सी की बहन से भी मिली, तो वो बोलता है तुम्हें कैसी लगी वो, तो बोलती है अच्छी लड़की है, तो बोलता है हाँ ओके ओके। और फिर ये लोग बस नॉर्मल बात करते हैं, तो बस इतना हो जाता है क्योंकि पहले जो ऑकवर्डनेस इनमें रहती है वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन ऑल्सो एलिजाबेथ को समझ में आता है कि इसका कैरेक्टर ऐसा ही है, ये ऐसा ही इंसान है और उसका कुछ नहीं हो सकता। अब इस कॉन्वर्सेशन से विक्रम खुश है, वो फिर इसके बाद इससे कुछ बात भी नहीं करता। अगले दिन ये लोग जाने की तैयारी में रहते हैं, विक्रम और उसकी न्यूली वेड लीडिया। तो ये लोग जाते हैं तो वो मम्मी बोलती है कि बाप रे अब मैं तुझसे कब मिलूंगी, हमको चिट्ठी लिखा कर। तो वो बोलती है कि एटलीस्ट दो तीन साल तो हम लोग नहीं आ पाएंगे क्योंकि इनका रेजिमेंट शिफ्ट होता रहता है, लेकिन मैं चिट्ठियाँ तुम्हें लिखती रहूँगी। अब इधर इन लोगों को अगली चिट्ठी आती है जिसमें लिखा होता है कि जो बिंगली है वो वापस इनके शहर में आ रहा है। तो ये लोग थोड़ा सरप्राइज़ हो जाते हैं कि आ रहा है तो ओके। और फिर जब ये लोग बोलते हैं ठीक है आ रहा है तो हम लोग मिलेंगे, फिर इनको डिनर के लिए इनविटेशन आता है। और जब वो आते हैं तो जो मैरी है वो बोलती है कि मम्मी जो बिंगली है ना उसके साथ में एक आदमी आ रहा है जो पहले भी आया हुआ था, जो बहुत रूड सा था और बेकार सा था, वो वापस उनके साथ में आया है। तो एलिजाबेथ को पता चल जाता है कि वो डार्सी ही है। अब लेकिन वो क्या ही बोलेगी। और इसने इस सब के बारे में अभी तक अपनी फैमिली को कुछ नहीं बताया होता है कि उसको डार्सी ने प्रपोज़ किया था या डार्सी ने इसकी फैमिली की इतनी हेल्प की है। तो इनकी फैमिली में किसी को कुछ नहीं पता है, उनके लिए डार्सी अभी भी वही खड़ूस सा आदमी है। अब जब सब लोग ये मिलते हैं तो वैसे ही होता है कि डार्सी ज़्यादा किसी से बात नहीं करता, रिजर्व रहता है, और बिंगली जो है वो हर किसी से हंसी खुशी मिलजुल के बात करता है और सब लोग ऐसे ही खुश रहते हैं कि चलो शायद वापस जेन और बिंगली है इनकी शायद शादी हो जाएगी अब, क्योंकि ऑब्वियसली वो मिलने आए हैं और सब कुछ, तो रिश्ता आगे बढ़ेगा। अब ये लोग जो हैं मिसेस बेनेट, डार्सी और बिंगली इनके इनको डिनर पे इनवाइट करती है। वो उनको बोलती भी है हंसते हुए मजाक में कि जब मैंने आपको डिनर के लिए पिछली बार बुलाया था तो आप लोग उसका कसर पूरा करने अब आए इस साल। फिर ये लोग डिनर पे वापस सब लोग मिलते हैं तो जो एलिजाबेथ है उसको बहुत अजीब सा लगता है, उसको शर्म आ रही होती है और वो सोचती भी है कि अब मुझे बिल्कुल मुझे फर्म रहना है, मुझे शर्माना नहीं है, क्योंकि उसको भी डार्सी पसंद आने लगा। लेकिन अब वो सोचती है कि इस बंदे को मैं ऑलरेडी रिजेक्ट कर चुकी हूँ, तो अब मैं इसके साथ वापस मैं उससे बात तो नहीं कर सकती ना, मतलब कैसे उसको शर्म आ रही है उससे बात करने में। फिर वो सोचती भी है कि मेरे अंकल आंटी के साथ ये कितने अच्छे से रह रहा था, कितने अच्छे से बात कर रहा था, और उसको उसको थैंक यू भी बोलना है कि उसने उसकी इतनी हेल्प की उसकी फैमिली की।
फिर क्या होता है कि ये लोग ऐसी मिलना होता है बिंगली का बार बार वो इनकी फैमिली में आता है, इनके घर पे रहता है, इनके घर का बच्चा बन के रहता है एक पार्ट की तरह। और जो डार्सी है वो वापस शहर चला जाता है। तो एलिजाबेथ भी कुछ नहीं बोलती कि ठीक है उसको कुछ काम होगा, वो चला गया। फिर क्या होता है, बिंगली बोलता है कि मैं इवनिंग में आप लोग के यहाँ डिनर के लिए आऊँगा। तो मिसेस बेनेट बोलती है ओके आ जाना। फिर जब वो आता है तो जो बिंगली है वो प्रपोज करता है जेन को और बोलता है तुम मुझसे शादी करोगी क्या। तो जो जेन है वो बहुत खुश होती है और बोलती है कि वाह फाइनली, वो उसको हाँ बोल देती है। और फिर पूरी फैमिली में सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं, हर कोई बहुत खुश है कि फाइनली जो दो लोग एक दूसरे को प्यार करते थे उनकी शादी अब हो रही है। फिर जो एलिजाबेथ है वो भी अपनी बहन को कॉन्ग्रेचुलेट करती है और ये लोग बहुत खुश होते हैं। जो मिस्टर बेनेट है वो उनका मजाक उड़ाता है, बोलते हैं कि हाँ तुम दोनों की शादी हो जाएगी, तुम दोनों इतने सीधे साधे हो कि जो नौकर है वो तुम्हारा सारा पैसा ले लेंगे। तो मिसेस बेनेट बोलती है कि अरे रहने दो, उनके पास इतना पैसा है कि नौकर भी कितना ही पैसा लेके ख़त्म कर पाएंगे। ऐसे ही मजाक कर रहे होते हैं। फिर ये एलिजाबेथ जो है जब जेन से बात कर रही होती है तो वो बताती है उसको कि इसकी बहन ने ही तुम लाइक तुम तुम्हारी शादी एक तरीके से रुकवाई थी, तुमको मिलने नहीं दिया था। तो एलिजाबेथ जो है ये जब सब कुछ वो जेन को बताती है तो जेन बोलती है कि ठीक है कोई बात नहीं, अब जो होना था वो तो हो गया, मैं अब उनसे उतना प्यार से बात नहीं करूँगी। तो एलिजाबेथ उसको बोलती है कि वाह अब तुम भी समझदार हो रही हो, क्योंकि इससे ज़्यादा बुरा मैंने तो आज तक किसी के लिए बोलते हुए नहीं सुना है, तो अच्छी बात है कि तुम समझदार हो रही हो, मुझे खुशी है इस बात की। और फिर जेन वापस बोलती है कि तुम मुझे ऐसे सौ भी अच्छे इंसान ला के देती तो भी मुझे इतनी खुशी नहीं होती जितनी मुझे इससे शादी करने के लिए हो रही है। अब इन लोगों की एंगेजमेंट हो जाती है और ऐसे ही इस घर में सब लोग काफ़ी खुश रहते हैं। तभी उस दिन जो है लेडी कैथ जो कॉलिंस की पेट्रन है वो आती है, दरवाज़ा खटखटाती है और बोलती है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है एलिजाबेथ। और फिर मिसेस बेनेट जो है वो दरवाज़ा खोलती है तो वो बोलती है कि अच्छा ये तुम्हारी माँ होगी है ना। तो एलिजाबेथ बोलती है हाँ। तो फिर वो बोलती है एलिजाबेथ को, बोलती है कि चलो तुम मुझे वो गार्डन दिखा के लाओ, चलो तुम मेरे साथ। तो वो उसको लेके जाती है और बोलती है कि मैंने तुम्हारी और डार्सी की शादी के बारे में सुना है, तो क्या ये सच है? तो एलिजाबेथ बोलती है कि नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है, मुझे तो, क्योंकि उसको कुछ नहीं पता ना उसकी शादी डार्सी से होने वाली है, ऐसा कुछ उसने तो कभी सुना नहीं। तो वो बोलती है कि मुझे तो नहीं पता। तो वो बोलती है कि नहीं मुझे पता है तुम्हारी होने वाली है, तुम मुझे बताओ, झूठ मत बोलो। तो इसी बात पे उन लोगों का झगड़ा होने लगता है। तो जो एलिजाबेथ है वो तो उसकी बकवास सुनने के मूड में रहती नहीं है। तो एलिजाबेथ बोलती है कि वैसे तो नहीं हो रही, होने भी वाली होती तो मैं तुम्हें तो जवाब नहीं देती, तुम कौन होती हो मुझसे ऐसे सवाल पूछने वाली। तो जो लेडी कैथरीन है उसको एकदम मिर्ची लग जाती है, क्योंकि उससे हर कोई बहुत तमीज़ से बात करता है, ऐसे कोई बात करता नहीं, तो उसका एकदम दिमाग ख़राब होता है। कि वो फाइनली बोलती है कि मुझे एक बार में बताओ कि तुम उससे तुम्हारी एंगेजमेंट हुई है कि नहीं हुई है। तो एलिजाबेथ उसको बोलती है कि नहीं मेरी उसकी कोई एंगेजमेंट नहीं हुई है। ये सुन के लेडी कैथरीन थोड़ी खुश होती है। फिर वो बोलती है ठीक है तुम मुझे प्रॉमिस करो कि तुम उससे कभी एंगेजमेंट नहीं करोगी। तो ये बोलती है कि मैं ऐसा कोई प्रॉमिस नहीं करूँगी।
तो वो लेडी कैथरीन बोलती है कि मैं शौक में हूँ कि तुम इतनी समझदार औरत हो, फिर भी तुम ऐसी हरकतें कर रही हो कि तुम मुझे एक अश्योरेंस नहीं दे रही हो जो मुझे चाहिए। तो ये बोलती है कि मैं तुम्हें कोई अश्योरेंस नहीं देने वाली हूँ, अगर तुम्हें इतना ही पड़ी है तो तुम खुद ही जाके उससे बात कर लो, और डार्सी अपने डिसीजन खुद ले सकता है, राइट। उसे अगर तुम्हारी बेटी से शादी करनी है तो वो उससे शादी करेगा, मैं तो उसके लिए तो क्या ही बोल सकती हूँ, वो उसकी मर्जी है। तो लेडी कैथरीन है उसका काफ़ी दिमाग ख़राब होता है और फिर वो वहाँ से चली जाती है। तो मिसेस बेनेट पूछती कि अरे ये बाहर के बाहर चली गई, खाना खाने भी नहीं आई, अंदर नहीं बैठी। तो एलिजाबेथ बोलती कि हाँ उसको कुछ काम था इसीलिए वो चली गई। उसने अपनी मम्मी को कुछ नहीं बताया कि उसने एलिजाबेथ पे क्या क्या इल्ज़ाम लगाया, उसने कुछ नहीं बोला। अब अगले दिन जो है मिस्टर बेनेट लिजी को अपने रूम में बुलाते हैं और बोलते हैं कि मुझे ना मिस्टर कॉलिन से चिट्ठी आई है। तो ये बोलती है कि हाँ क्या हो गया बताओ। तो वो बोलते हैं कि उस चिट्ठी में ये लिखा है कि लेडी कैथरीन जो है वो बहुत गुस्सा है, कि उसमें ये लिखा हुआ है कि लेडी कैथरीन ने बोला है कि तुम्हारी शादी होने वाली है डार्सी से और इसीलिए जो है लेडी कैथरीन बहुत चिड़ी हुई है। तो क्योंकि इसके पापा को भी डार्सी इतना कोई पसंद नहीं था और क्योंकि इनकी फैमिली में किसी को भी डार्सी पसंद नहीं और वो सब जानते हैं कि एलिजाबेथ तो स्पेशली डार्सी से कितना चिढ़ती है, तो वो बहुत हंसते और बोलते हैं कि बताओ इन लोगों को भी क्या गॉसिप करने को मिलता है कि कुछ नहीं तो तुम्हारे और डार्सी के बारे में बोल रहे हैं। तो वो बहुत हंसते हैं और बोलते हैं कि out of all the people Darcy. अब एलिजाबेथ जो है वो उसको बहुत शर्म आती है क्योंकि एक्चुअल में अब उसको भी डार्सी पसंद है और डार्सी को भी वो पसंद है, लेकिन अब अपने पापा के सामने क्या ही बोलेगी, तो वो चुप रह जाती है। अब फाइनली जो डार्सी है वो वापस इनके शहर में आता है, इन दोनों का मिलना होता है। तो वो डार्सी को थैंक यू बोलती है कि आपने जो जो कुछ किया उसके बारे में मुझे आंट से पता चला। तो वो बोलता है कि हाँ मैंने उनको बोला था कि तुम्हें कुछ नहीं बताया, फिर भी उन्होंने बता दिया। तो बोलती है कि नहीं मैंने उनको फोर्स किया था, एक्चुअली लीडिया ने मुझे बता दिया था। तो वो बोलता है अच्छा ओके। फिर इन लोग ऐसी बात कर रहे होते हैं तो वो बोलता है कि हाँ मेरी आंट जो है लेडी कैथरीन जो है उन्होंने जो किया उसके लिए वो माफ़ी माँगता है। तो फिर अब ये दोनों अब फाइनली अपने इमोशंस वो लोग ओपन अप कर रहे हैं। फिर ये दोनों फाइनली कन्फेस करते हैं कि वो जो है इसको जो प्राइड प्राउड था अपने ऊपर वो उसको कहीं ना कहीं इन लोगों से जुड़ने नहीं दे रहा था, और वहीं जो एलिजाबेथ है उसने ऑलरेडी अपने मन में जो चीज़ें सोच के रखी थी उसके लिए उसकी वजह से वो दूसरों पे भरोसा कर रही थी, गलत चीज़ों पे भरोसा कर रही थी और सही इंसान को नहीं जज कर पा रही थी। फिर वो दोनों माफ़ी भी मांगते हैं एक तरीके से, एक दूसरे के सामने अपने दिल की बात रख के। और फिर डार्सी जो है वो कन्फेस करता है कि जब लेडी कैथरीन तुम्हारे यहाँ झगड़ने के लिए आई और सब कुछ, तो मुझे लगा था कि तुम तो प्रॉमिस कर दोगे कि हाँ मैं तो कभी डार्सी से शादी नहीं करूँगी, क्योंकि मुझे लगा कि तुम मुझसे इतना चिढ़ती हो। लेकिन फाइनली जब मुझे लेडी कैथरीन से पता चला कि तुमने ऐसा कोई प्रॉमिस करने से मना कर दिया कि मैं ऐसा कोई प्रॉमिस नहीं करूँगी कि मैं डार्सी से शादी नहीं करूँगी, तो मुझे कहीं ना कहीं थोड़ी होप मिली कि आ, हो सकता है तुम मुझसे शादी करने के लिए तैयार हो जाओ, इसलिए तो मैं तुम्हें वापस प्रपोज कर रहा हूँ, वरना मेरी तो सारी हिम्मत ख़त्म हो ही गई थी। तो फिर वो इसको प्रपोज करता है और इन दोनों की शादी फिक्स हो जाती है, मतलब वो हाँ कर देती है। तो जब ये वापस घर आती है तो जो जेन है वो भी एकदम शौक में है कि हे भगवान तुम डार्सी से शादी करने वाली हो।
तो वो बोलती है कि हाँ मैं डार्सी से शादी करूँगी। और फिर जब शाम को उसके पापा मिलते हैं मिस्टर बेनेट, तो वो भी बोलते हैं कि तुम्हारा दिमाग तो सही है, क्या तुम उससे पैसे के लिए शादी कर रही हो? तो वो बोलती है एलिजाबेथ कि नहीं पापा आप जानते हो मुझे सबसे कोई लेना देना नहीं है। फिर फाइनली वो अपने पापा को भी कन्विंस करती है, पूरी फैमिली को सब कुछ सच सच बताती है और अपनी गलती भी बताती है कि मुझसे ऐसी गलती हो गई कि मैंने उसको ऐसे जज किया। तो फिर फाइनली वो लोग सब कन्विंस हो जाते हैं कि अच्छा ठीक है, ये सच में प्यार करती है उसको। और फिर फाइनली इनकी शादी फिक्स हो जाती है। अब जो है मिस्टर बेनेट वो मिस्टर कॉलिंस को छोटा सा चिट्ठी भेजते हैं और उसमें लिखते हैं कि मिस्टर कॉलिंस, एलिजाबेथ जो है वो सून मिसेस डार्सी होने वाली है और लेडी कैथरीन को बोल देना कि वो कुछ नहीं कर सकती, और अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं तुम्हें सजेशन देता हूँ कि तुम लेडी कैथरीन की चाटुकारिता करने से अच्छा है कि तुम डार्सी के पीछे पड़ो, क्योंकि उसके पास तुम्हें देने के लिए ज़्यादा है, मतलब वो ज़्यादा अमीर है लेडी कैथरीन से। अब इनकी शादी हो जाती है और जो लेडी कैथरीन है वो भी फाइनली इनको एक्सेप्ट कर ही लेती है, क्योंकि क्या ही कर सकती है। और फिर कहीं ना कहीं उनको ये भी देखना होता है कि एलिजाबेथ कैसी है एज अ वाइफ, तो उनको थोड़ा यू नो टॉन्ट करने को, कुछ सजेस्ट करने को मिल जाएगा, कुछ ना कुछ उनका काम वो टांग अपनी अड़ा लेगी। तो फिर सब उसको लाइक उनकी शादी हो जाती है। फिर इधर जो इसकी बहन है लीडिया, जो भाग गई थी विक्रम के साथ, उसकी चिट्ठी आती है। वो बोलती है कि अरे वाह लिजी, मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए और कॉन्ग्रेचुलेशन और सब कुछ। और फिर जो है विक्रम ने उसको बोला होता है लीडिया को इनडायरेक्टली लिखने के लिए कि अगर कुछ पैसे वो हमें दे सके तो अच्छा होगा। तो ऑब्वियसली वो विक्रम का नाम नहीं लेती है, लेकिन उससे पैसे मांगती है। बट ये तो ऑब्वियस है कि वो अब ज़िंदगी भर वो इतनी कोई खुश भी नहीं अपनी चिट्ठी से समझ में आता है उसको, और वो अब पैसे के लिए परेशान भी हो रही है। इधर जो उसकी दूसरी वाली बहन है किटी, वो अब अपनी बहनों के साथ रहती है, एलिजाबेथ और जेन के साथ, और थोड़ी इंसानियत और थोड़ी शराफत सीखने की कोशिश कर रही है। और घर पे जो है वो सिर्फ मैरी रहती है अपने पापा मम्मी के साथ में, और वो अभी भी अपने जो काम है, जो पढ़ाई वगैरह, वो सब उस पर ध्यान दे रही है। फिर जो चिट्ठी आई होती है लीडिया की, उसके बाद जो है जो डार्सी है वो विक्रम को पैसे डायरेक्टली तो नहीं देता है, लेकिन उसको कहीं थोड़ा जॉब वॉब लगवा देता है, जिससे उनको पैसे थोड़ी इनकम आना चालू हो जाती है। अपने इन्फ्लुएंस से वो उसको जॉब लगवा देता है। अब इधर जो मिस बिंगली है, जो जो चाहती थी बिल्कुल कि इनकी शादी ना हो जेन और मिस्टर बिंगली की, वो अब काफ़ी उस शर्मसार है, लेकिन अब वो क्या कर सकती है, तो वो चुप चुप रहती है। और जो मिस्टर एंड मिसेस गार्डिनर है वो अभी भी इनकी फैमिली से बहुत क्लोज है और आए दिन इनके यहाँ पे चाय नाश्ता और खाने पीने के लिए आते रहते हैं। और इसी तरीके से ये जो बुक है ख़त्म हो जाती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई होगी। मैंने डिटेल में सारे Chapterwise बताए गए बताए हैं सारे एपिसोड्स, और इसीलिए ये वीडियो भी मैंने पार्ट्स में डिवाइड किया है क्योंकि काफ़ी लंबा हो गया। इसके अलावा मैंने इसकी शॉर्ट में एक समरी बनाई है, उसकी लिंक भी मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ। और मैं इस बुक में जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, क्वेश्चंस हैं, थीम्स जो हैं, उस सब के बारे में मैं अलग से एक वीडियो बनाऊँगी, उसकी भी लिंक मैं यहाँ ऐड करूँगी। तो आप जब भी चाहें आप वो सब भी चेक कर सकते हैं।